नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आप सभी का MAHARSHI STUDY में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 की प्रश्नावली 1.1 का क्वेश्चन नंबर 5। तो देखिए इसमें हमारा दिया क्या है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का धन nine M comma nine M plus one comma nine M plus eight के रूप का होता है। ठीक है, तो देखिए इसमें हमें nine M nine M plus one तथा नाइन एम प्लस एट ये हमें दर्शाना है। देखिए फॉर्मूला क्या होता है, ए बराबर में बी क्यू प्लस आर होता है। ठीक है, और इसमें कंडीशन क्या दिया रहता है कि जीरो छोटा है और बराबर है आर के तथा आर छोटा है इस बी से। तो बी बराबर हम क्या मानते हैं, सबसे हाईएस्ट अंक माना जाता है बी बराबर। बी हमेशा बड़ा होता है इस आर से। तो बी बराबर हम इसमें देखिए हाईएस्ट वैल्यू क्या है, 9 है, इसमें भी 9 है, इसमें भी 9 है, तो बी बराबर हम मानेंगे क्या, 9। और बी हमारा भाजक होता है और तथा आर ये शेषफल होता है। ठीक है, देखिए अगर इसके बारे में, इस फॉर्मूले के बारे में आपको अगर विस्तार रूप से जानना है तो क्वेश्चन नंबर 2 को जरूर देखिएगा, उसमें हमने विस्तार रूप से बताया है। तो चलिए अब ये क्वेश्चन पे आते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए जब बी सबसे हाईएस्ट है तो आर हमारा इस बी से कम होगा, तो कम हमारा क्या हो सकता है, 0 आ सकता है। आर शेषफल है तो ये 9 से कम है तो 0 आ सकता है, 1 आ सकता है और 2 आ सकता है, मतलब कि इसी तरह से 8 तक आ सकता है। ठीक है, ये 8 तक आ सकता है, 9 तो यहाँ पर दिया ही है। तो इस तरह से हम इसका हम जब हल करेंगे तो इसे हम पहले 0 के लिए करेंगे, फिर 1 के लिए, फिर 2 के लिए, इसी तरह 8 तक करेंगे। तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो इसमें हमें लाना क्या है, हमें 9 को लाना है और m लाना है, नाइन एम लाना है, फिर नाइन एम प्लस वन लाना है। तो देखिए इसके लिए एक ट्रिक होता है। इसके लिए ट्रिक क्या होता है कि b बराबर हम मानेंगे थ्री, थ्री। अब मान लीजिए 3 का हम घन करें तो ये क्या हो जाएगा, तीन त्रिक नौ तीन सत्ताईस हो जाएगा। ठीक है, और 27 में से हम आसानी से 9 कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, समझिएगा ध्यान से कि 27 में से भी हम 9 को कॉमन ले सकते हैं। तो फ़ायदा क्या है हमें 9 लेने से यहाँ पर। तो अगर हम b बराबर 3 लेते हैं तो हमारा r क्या लेंगे, r हम लेंगे 0, 1 और 2, मतलब कि यहाँ पर 3 में ही हमारा काम हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम लेंगे तो हमें 9 बार इसका इसे हल करना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर 3 लेते हैं तो हमारा काम भी हो जाएगा और केवल 3 बार हल करेंगे और आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए केवल हम इन्हीं दोनों पर करेंगे। देखिए कैसे करेंगे, a बराबर में बी, बी बराबर यहाँ से हम क्या रखेंगे, थ्री रखेंगे, ये थ्री हो जाएगा। और क्यू, तो क्यू बराबर हम क्यू क्या रखेंगे, क्यू ही रह जाएगा क्योंकि क्यू बराबर अब कोई मान नहीं है। और यहाँ आर, आर बराबर क्या रखेंगे, यहाँ से पहले जीरो के लिए करेंगे तो प्लस में जीरो, ठीक है। अब इसका हमें घन करना है क्योंकि क्वेश्चन में दिया है कि ये इसका घन करना है। और देखिए इसे m के रूप में लाना है तो q को हम m के रूप में कर देंगे तो a बराबर में थ्री एम, ठीक है। उसके बाद से इसका घन करेंगे तो a क्यूब बराबर में थ्री एम का क्यूब, तो a क्यूब बराबर में तीन त्रिक नौ होते सत्ताईस एम क्यूब हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें से हम नाइन कॉमन कर लेंगे तो ए क्यूब बराबर में नाइन, तो इसमें क्या बचा, थ्री एम क्यूब बचा। अब हम देखिए थ्री एम क्यूब बराबर में मानेंगे एम, तो ये हो जाएगा ए क्यूब बराबर में नाइन एम हो जाएगा। देखिए ये पहला तो इतना हमारा सिद्ध हो गया। अब हमें दूसरा सिद्ध करना है तो देखिए दूसरा भी देख लेते हैं। यहाँ लिखेंगे ए और बराबर में बी, यहाँ पर बी दिया है तो बी बराबर है थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री और क्यू प्लस में आर बराबर अब क्या जीरो पर हो गया, अब एक पर करेंगे तो यहाँ पर एक हो जाएगा। अब क्यू बराबर हम क्या किस रूप में करना है, यहाँ पर एम के रूप में करना है। देखिए एम के रूप में हमें लाना है आंसर, तो क्यू बराबर करेंगे एम, तो ए बराबर थ्री एम प्लस में वन, ठीक है। तो अब इसका हम करेंगे घन, तो ए क्यूब बराबर में थ्री एम प्लस वन का क्यूब। अब इस पर हम फॉर्मूला लगाएंगे कौन सा, ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर में A cube plus B cube plus में three A square B plus में थ्री बी स्क्वायर और ए, ठीक है। इस फॉर्मूले का यूज करेंगे तो इसको इसी फॉर्मूले के हिसाब से कर लेते हैं। तो देखिए ये हो जाएगा ए क्यूब बराबर में तीन त्रिकोण होती सत्ताईस एम क्यूब प्लस में वन का क्यूब प्लस में तीन त्रिका नौ एम स्क्वायर प्लस में नाइन एम। अब यहाँ पर देखिए अब इसको आगे हल करेंगे, ए क्यूब बराबर में twenty seven M cube plus में नाइन एम स्क्वायर प्लस में नाइन एम और प्लस में वन, वन को यहाँ पर कर दिए और इसमें से नाइन कॉमन लेंगे तो ए क्यूब बराबर में नाइन, तो यहाँ पर क्या बचा तीन एम क्यूब प्लस में यहाँ एम स्क्वायर प्लस में एम और प्लस में यहाँ वन बचा। अब इसके बराबर हम मानेंगे एम, तो ये हो जाएगा ए क्यूब बराबर में नाइन एम प्लस में वन, ठीक है। ये हमारा यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर आ गया, ये दूसरा नंबर आ गया, ठीक है। अब हम दो पर करेंगे, इस दो पर निकालेंगे, तो चलिए निकाल लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर जीरो पर हो गया, एक पर हो गया, अब हम दो पर हल करेंगे। तो ए लिखेंगे और बी बराबर क्या है, थ्री है, तो थ्री और क्यू, तो क्यू रहेगा प्लस में आर बराबर क्या रखेंगे अब दो, तो यहाँ पर हो जाएगा दो। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसका अब हम घन करेंगे और इसको यम के रूप में करेंगे, तो ये हो जाएगा ए क्यूब बराबर में थ्री एम प्लस टू का क्यूब, ठीक है। अब इसका हम फॉर्मूले पर तोड़ेंगे, तो ये हो जाएगा ए क्यूब बराबर में तीन त्रिक नौ तीन सत्ताईस एम क्यूब प्लस में दो दूना चार दूना आठ और प्लस में बी क्यूब हो गया। अब ये थ्री ए बी, तो लिखेंगे थ्री और ए के स्थान पर है तीन एम का स्क्वायर और गुणे में दो प्लस में थ्री और दो का स्क्वायर गुणे में ए मतलब थ्री एम, ठीक है। अब इसको हल कर लेंगे, ए क्यूब बराबर में twenty seven m cube plus eight और प्लस में तीन दूना छः और ये हो जाएगा घात लगाते ये हो जाएगा नाइन, तो नौ गुणे छः हो जाएगा चौवन एम स्क्वायर प्लस में, अब ये देखिए यहाँ हो जाएगा चार, तो चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस एम। अब इसमें से हम नाइन कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एम क्यूब प्लस में यहाँ ये हो जाएगा क्या एम स्क्वायर प्लस में फोर एम, ठीक है। अब ये बचा एट, एट को हम प्लस लगा के यहाँ पर लिख देंगे। अब इसके बराबर हम मानेंगे एम, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए क्यूब बराबर में नाइन एम प्लस एट, तो ये हमारा लास्ट वाला भी सिद्ध हो गया और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब।